Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी अक्सर अपने फैसलों को लेकर, बयानों को लेकर, दबाव बनाने की राजनीति को लेकर चर्चा का विषय बनते हैं। एक बार फिर से जीतन राम मांझी ने जब दबाव बनाया तो भाजपा और जदयू के कान खड़े हो गए। लेकिन इसी बीच अब जीतन राम मांझी की तरफ से एक बड़ी बैठक बुलाई गई है, इसे आपात बैठक भी कह सकते हैं। राज्यसभा चुनाव के पहले जीतन राम मांझी की ये बैठक कहीं ना कहीं सब कुछ संदेश देता है, निर्देश देता है कि Bihar की राजनीति में आने वाले दिनों में क्या कुछ होने वाला है। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के राष्ट्रीय प्रधान महासचिव दानिश रिजवान ने 5 जून को हम पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बुलाई है। यह बैठक किशनगंज में बुलाई गई है। 5 मई को किशनगंज में होने वाली हम पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और Bihar सरकार के मंत्री संतोष सुमन संबोधित करेंगे और संतोष सुमन के निर्देश पर ही यह बैठक बुलाई गई है। यह जानकारी पार्टी के राष्ट्रीय मीडिया प्रभारी अमरेंद्र कुमार त्रिपाठी ने दी है। पार्टी के संस्थापक संरक्षक Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी भी उपस्थित रहेंगे। नवनिर्वाचित हम के राष्ट्रीय अध्यक्ष संतोष कुमार सुमन की अध्यक्षता में 5 जून के होने वाली राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक देश में विभिन्न राज्यों में पदाधिकारी मौजूद रहेंगे। इस बैठक के जरिए मांझी संदेश देने की कोशिश करेंगे और अपनी पार्टी की नई रणनीतियों पर चर्चा करेंगे। 10 को चुनाव है और इस चुनाव से पहले यह बड़ी बैठक बुलाई गई है, तो कहीं ना कहीं इस बैठक के पीछे कई अन्य कारण भी हो सकते हैं। एक तरफ जहां Bihar में लगातार दबाव बनाया जा रहा है और मांझी की मांग है कि एक राज्यसभा या एक Bihar विधान परिषद की सीटें उन्हें दी जाए, लेकिन कहीं ना कहीं ये सीट मांझी की तरफ से मांग की गई है। केंद्र सरकार यानी भाजपा और जदयू इस मसलों मसले को कैसे देख रही है, ये भी एक बड़ा सवाल है। देखना ही होगा कि जिस तरीके से जीतन राम मांझी लगातार दबाव बना रहे हैं तो कहीं ना कहीं चर्चा यह है Bihar की राजनीति में कि क्या मुकेश सहनी वाला हाल जीतन राम मांझी का होगा। ये बड़ा सवाल बनते जा रहा है और अब दबाव की राजनीति और यूं कहें तो राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में इस मुद्दे पर भी चर्चा की जाएगी। आने वाले दिनों में चुनाव है और राज्यसभा चुनाव में जीतन राम मांझी के पार्टी के जो 4 विधायक हैं उनके वोट का महत्व भी बढ़ जाता है। वोटों का महत्व और वोटों के समीकरण को देखें तो कहीं ना कहीं मांझी के सपोर्ट से ही एनडीए के 3 प्रत्याशी जा पाएंगे और जीतन राम मांझी किस तरफ रुख करते हैं, किस तरफ वोटिंग करेंगे, ये भी एक बड़ा सवाल होगा।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।